और इस बीच एक और बड़ी ख़बर आपको बता दें, तीन राज्यों में जीत के बाद एक्शन में बीजेपी, मद्रदेश अत्तीस गड़ राजस्तान में भेजे जाएंगे प्रविक्षक, बोपाल में आज हो सकती है विधायक दल की बैठक, प्रयोक्षकों की मौझूद का प्रोसेस होना है आज है यानि मुख्यमंत्री कौन होगा, इस पर चर्चा बीजेपी की तरफ से हो चुकी है, पालिया में इंटरी बोड की बैठक में, लेकिन जो परंपरा है, जो प्रक्रिया है बीजेपी के उसके मुताबिक प्रविक्षक वहां से नाम तय किये जाएंगे, जेपी नडड़ा की तरफ से उसकी घोशना की जाएगी, वो परविक्षक आएंगे मद्यपरदेश और मद्यपरदेश में आकर की यहां विधायक दल की बैठक करेंगे, और विधायक दल की बैठक में ही नेता विधायक दल चुना जाएगा, उसके नाम की घोशना की जाएगी, तो अभी तक लेकिन कौन मुखमंतरी होगा, अभी तक BJP की तरफ से परवेक्षकों के नाम की घोशला नहीं की गई है, लेकिन उमीद की जा रही है कि थोड़ी देर में परवेक्षकों के नाम की घोशला हो जाएगी, और वो परवेक्षक आज ही मद्ध परदेश के लिए या राजास्थान के लिए या चतिस गल के लिए रहवाना हो जाएंगे और वो यहां आएंगे और हो सकता है कि मद्ध परदेश में आज देर रात विधायक दल की बैठक हो जाए और नहीं तो कल भी बैठक हो सकती है पुझे विजेपी एक चीज़ और बताई कि शुराज सिंग का नाम तो कल से लगातार चर्चा में है और संकेत दाप भी दे रहे थे कि शुराज सिंग चौहान ही सियम होंगे लगबग ये माल लिया जाए क्या कोई और नाम पर भी चर्चा हो रही है जी देखें सबसे बड़ी बात है कि आप देखें कि सिवराज सिंग चौहान हो चाहे राजस्थान में उसनर राजे सिंधिया हो या 36 अगल में रमन सिंग हो आप बीजेपी आप चुनाओं में किसी भी विक्ति का नाम आगे नहीं करती है कि नेता कौन होगा सिर्फ मोधी के चेहरे पर बीजेपी चुनाओं लड़ती है चुकि उसका परणाम बीजेपी को मिलता इसलिए बीजेपी को लगता है कि एक तो एंटी इंकमेंसी जहेलो अगर यहां मध्यपरदेश की बात कर लें कि एकर सिवराज होते तो कहीं एंटी इंकमेंसी का नुकसान ना हो जाए कि अगर सिवराज बहुत एक्टिव नहीं हुए तो नुपसान हो सकता है तो सिवराज सिंग चवहान को यह कह दिया गया था कि आप ही मुख्यमंत्री बनेंगे आप अपनी पूरी ताकत से लगिए तो आपने भी गौर किया होगा कि लास्ट के बारा दिनों में सिवराज स सार आपसे अपडेट लेते रहेंगे